नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel super trading Praveen में। रोजाना की तरह मैं आप सबके सामने आ गया हूं फिर से एक बेहतरीन और बढ़िया शेयर लेकर। चलिए आपको उसके बारे में बताऊंगा। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियोस को लाइक करते रहिए, जिससे कि रोजाना आपको ऐसे ही नए नए बेहतरीन शेयरों के बारे में पता चल सके। आप जानते ही हैं, रोजाना मैं आप सबके सामने ऐसे शेयर ढूंढ के लाता हूं जिनमें कोई नई अपडेट आई होती है, नया कोई ऑर्डर मिला हुआ होता है। तो आज जो मैं कंपनी आप सबके सामने लेकर आया हूं उस कंपनी का नाम है Kalpataru Projects International Limited. इस कंपनी में अभी अभी एक बड़ी खबर आई है। इस कंपनी को 3244 करोड़ के ऑर्डर मिले हैं। ये ऑर्डर इस कंपनी के जॉइंट वेंचर कंपनी को मिले हैं। इस ऑर्डर में ये कंपनी 13 मिलियन स्क्वायर फीट में रेजिडेंशियल बिल्डिंग बनाएगी साउथ इंडिया में। और इस ऑर्डर में ये company underground metro rail project के लिए भी काम करेगी, उसके लिए टनल्स, ब्रिजेस वगैरह ये सारे काम करेगी। इस ऑर्डर में एक इस कंपनी को ओवरसीज मार्केट से ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन का भी एक प्रोजेक्ट मिला है। तो आप देख ही रहे हैं बत्तीस सौ चवालीस करोड़ के जो इसको ऑर्डर मिले हैं वो मल्टीपल फील्ड्स के हैं, एक ही फील्ड के नहीं है। चलिए आगे बताता हूं आपको। एक साल पहले इसका शेयर पांच सौ तीस रुपए का था और अब सात सौ सोलह का है। इस खबर के आने के बाद आज इसमें सत्तर रुपए बढ़ गए थे और इसका शेयर सात सौ अट्ठाईस तक पहुंच गया था। अब मैं आपको बताता हूं कि ये कंपनी करती क्या है। ये कंपनी एक ग्लोबल ईपीसी कंपनी है। ये company power transmission and distribution, oil and gas pipeline, railways and biomass based power generation के सेक्टर्स में काम करती है। ये इसका मेन बिजनेस है। ये कंपनी डिविडेंड भी देती है। अब मैं आपको इस कंपनी के नेगेटिव पॉइंट्स बताता हूं। अभी तक तो मैंने आपको पॉजिटिव पॉइंट्स बताए थे, और नेगेटिव पॉइंट्स बताता हूं। इस कंपनी ने पिछले तीन सालों में 10.7% की रिटर्न ऑफ इक्विटी दी है, जो कि बहुत कम है। एक ये इसका नेगेटिव पॉइंट है। और इस कंपनी ने पिछले तीन सालों में प्रमोटर्स ने 14.2% अपनी होल्डिंग कम की है। इसका एक ही दूसरा नेगेटिव पॉइंट है। चलिए अब आपको इसके फंडामेंटल्स के बारे में बता देता हूं। इसका मार्केट कैप ग्यारह हजार पांच सौ तिहत्तर करोड़, PE ration अट्ठाईस पॉइंट सात, आर ओ ई आठ पॉइंट सत्तावन परसेंट और डेप्ट टू इक्विटी जीरो पॉइंट बयासी है। इसके एमडी सीईओ मिस्टर मनीष महनोत है और ये कंपनी उन्नीस सौ इक्यासी में बनी थी। इसमें एफआईएस भी लगातार अपना हिस्सा बढ़ाते जा रहे हैं। पिछले साल सितंबर 2022 में एफआईएस का स्टेक इसमें 5.08% था। फिर उन्होंने अपना हिस्सा हर क्वार्टर में बढ़ाया है और क्वार्टर में हर बढ़ते हुए अब सितंबर 2023 में बढ़कर 8.50% हो गया है। उन्होंने लगभग अपना साढ़े तीन परसेंट के आसपास हिस्सा इसके अंदर बढ़ा दिया है। चलिए आपको इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बता देता हूं। इसमें प्रमोटर्स का इकतालीस पॉइंट जीरो सात परसेंट, म्यूचुअल फंड्स का उनतालीस पॉइंट इकतालीस परसेंट, रिटेल का आठ पॉइंट सतहत्तर परसेंट, एफ आई एस का आठ पॉइंट पचास परसेंट और डी I S का दो पॉइंट पच्चीस परसेंट स्टेक है।
तो इससे जुड़ी हुई ये नई खबर आई थी, इसीलिए आप सबके सामने मैं शेयर को लेके आया हूँ। ये मेरी पर्सनल थ्योरी है, ये कोई शेयर सेल और परचेज करने की सलाह नहीं है, ना ही मैं कोई SEBI से registered Financial Advisor हूँ। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियोस को लाइक करते रहिए, जिससे कि रोजाना आपको ऐसे नए नए बेहतरीन शेयरों के बारे में पता चल सके। और आज आपने देखा होगा हमारी sharemarket का लास्ट ट्रेडिंग डे है 2023 का, तो आज के दिन प्रॉफिट बुकिंग आना लाजमी था और वो आज के दिन प्रॉफिट बुकिंग आ रखी है। ऑलरेडी sharemarket हमारा Nifty-fifty जो है वो 40-50 पॉइंट, 70-80 पॉइंट तक माइनस गया था और अब 40-50 के आसपास ही घूम रहा है। सारे ज्यादातर sharemarket में जितने भी शेयर हैं वो ज्यादातर डाउन है क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग की वजह से। तो अब आगे आने वाले साल में अगले हफ्ते में हम देखेंगे कि इसके अंदर एक ऊंचाई पर जाने का टारगेट मिलेगा और हो सकता है ये अगले हफ्ते में 22,000 के लेवल को पार कर जाए। तो चलिए अब मैं कल फिर आऊंगा आप सबके सामने फिर से एक नया शेयर लेकर। धन्यवाद।